मामा लिखा। आप लाइए चलिए।
हेलो हेलो गुड मॉर्निंग कैसे हैं सब? आई होप अच्छे होंगे। और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो ये दिन है संडे का तो आज हस्बैंड भी घर पे ही हैं और बच्चों की भी छुट्टी है, कल इनका एग्ज़ाम है। तो बस यहाँ पर मैं अभी जब नहा करके आती जा रही हूँ, आज मैंने वेयर की है ये रेड कलर की साड़ी, ये बहुत ही लाइट वेटेड है और मुझे ना ये वाली साड़ी जो है वो बहुत पसंद है। तो इसका जो ब्लाउज़ था ना वो तो पता नहीं कहाँ गया, ये दूसरा है, बट इसकी फ़िटिंग जो है वो सही नहीं है। टेलर ने बहुत ही बेकार फिटिंग दे करके बनाया है और इसको दोबारा से मुझे देने का टाइम नहीं मिल रहा है, तो ऐसे ही मैं वेयर कर रही हूँ। फ़िलहाल अभी थोड़ा सा मेकअप कर लिया है और आज संडे है तो हेयर वॉश भी किए हैं, तो अभी तो गीले हैं बाल, सूखेंगे। अब ऐसा नहीं है कि ठंडा है तो धूप में जाके सुखाना पड़े, तो मौसम बहुत चेंज हो गया है, तो अब इसीलिए मैं धूप में भी नहीं जा रही हूँ। और बस थोड़ा मेकअप कर लिया है, उसके बाद रूम सही कर लेती हूँ। वैसे थोड़ा बहुत हस्बैंड ने सही कर दिया था, लेकिन वो ना बेड सही कर देते लेकिन झाड़ते नहीं है, तो इसीलिए मैंने वो थोड़ा बहुत कर दिया है। और उसके बाद बस अब चलिए पूजा कर लेते हैं आज सुबह की। और देखिए पल्ला मैंने सर पे रखा था लेकिन वो स्लिप होकर के नीचे हो गया। फिर कई लोग कमेंट करते हैं पूजा करते वक्त पल्ला ले लिया करो, तो रखती हूँ लेकिन वो फिर हो जाता है नीचे, फिर आरती छोड़ करके मैं पल्ला तो सही नहीं करूँगी ना, फिर इसलिए छोड़ दिया। और उसके बाद फिर मैं सूर्य देवता को जल चढ़ाने आ गई हूँ। वही मेरा मॉर्निंग का रूटीन जो होता है वही आप सभी के साथ आज शेयर कर रही हूँ। और जिस दिन बच्चे स्कूल जाते हैं उस दिन वहाँ से व्लॉग स्टार्ट होता है। आज तो अभी फ़िलहाल तो कुछ हुआ ही नहीं है, अभी बस दिन शुरू हुआ है एक तरीके से। संडे था तो लेट भी उठे थोड़ा, और बस नहाने धोने के बाद का जो भी रूटीन है वो सब आप सभी के साथ शेयर किया जा रहा है। तो यहाँ पर नल है, वहाँ से मैंने थोड़ा और पानी ले लिया है, तो तुलसी जी को भी चढ़ा दिया है। तुलसी जी मेरी पहले बीच में तो सूख रही थी, लेकिन अब इनका थोड़ा प्रॉपर केयर कर रही हूँ तो फिर से सही हो गई हैं। और कल मैंने बहुत सारे कपड़े वॉश किए हैं, सब चेयर में हैं, कुछ डाल दिए थे डोरी में और कुछ जो हैं वो चेयर में ही हैं। तो अभी आप लोग देख सकते हो कितने सारे कपड़े जो हैं वो चेयर में हैं और धूप बहुत अच्छी खिली हुई है। मैंने सोचा चलो कपड़े भी साथ के साथ में डाल देते, वरना अभी थोड़ा और टाइम हो जाएगा ना, बारह बजे के बाद तो धूप बहुत तेज़ होने लगी है, तो फिर मन नहीं करता यहाँ धूप में रहने का। अभी थोड़ा क्या है कि कम है धूप, मतलब उतनी तेज़ वाली धूप नहीं है। और मेरे बाल भी गीले हैं तो बाल भी सूख जाएंगे, साथ के साथ में कपड़े भी फैलाने का काम हो जाएगा, क्योंकि बाद में फैलाऊंगी तो इनमें धूप ही नहीं लग पाएगी।
दो बजे के बाद बालकनी से धूप पूरी तरह से चली जाती है और अभी सुबह का टाइम है तो अच्छे से आराम से सूख जाएँगे। तो बस चलिए फटाफट से कपड़े जो हैं वो डाल देती हूँ धूप में और आप लोग आ जाओ मेरी हेल्प कराने के लिए, बहुत सारे कपड़े हो गए हैं, कपड़े बहुत इकट्ठे हो जाते हैं। और आज मैं इस वाली साड़ी में कैसी लग रही हूँ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। इस वाली साड़ी में बड़े दिनों बाद ब्लॉग में बना रही हूँ। एक्चुअली साड़ी तो बहुत सारी हैं बट जैसे ये वाली साड़ी है ना, ये बहुत लाइट वेट है, बहुत ही हल्की पतली सी है तो साड़ी के बीच में दब जाती है, दिखती नहीं कि हाँ ये भी साड़ी है मेरे पास। तो ऐसे ही है, जो मोटी हैवी बॉर्डर वाली साड़ियाँ होती हैं ना, वो तो सामने सामने दिख जाती हैं, जो पतली से कपड़े में है वो दबी रहती हैं। तो इसलिए मेरे को ये दिखती नहीं थी। आज मैंने आराम से इत्मीनान से नहाने से पहले डिसाइड किया था मैं पहनूँगी क्या, और निकाल कर रख दिया था। बस Holi को भी ज़्यादा दिन नहीं बचे, वैसे तो यहाँ पे Holi स्टार्ट हो गई है ट्वेंटी सेवन से। बरसाना, नंदगांव, गोकुल, यहाँ पर सब अगर आप गूगल पे सर्च करोगे तो आपको पता चल जाएगा किस दिन कौन सी Holi है। तो सत्ताईस तारीख से चालू हो गई है, बरसाना और नंदगांव में थी, लेकिन हम नहीं जा पाए क्योंकि ये जो सत्ताईस तारीख पड़ी वो मंडे से पड़ी। और मंडे से ना किसी को टाइम, ना भाई आ पाया नोएडा से क्योंकि उनका भी ऑफिस और हस्बैंड का भी ऑफिस, तो इसलिए मैं बिल्कुल जा नहीं पाई। पिछले साल तो हम लोग ने हर जगह की Holi देखी, लेकिन इस बार ये हुआ कि भाई बच्चों का एक तो पहली बात एग्ज़ाम चल रहा, दूसरी बात मंडे पड़ गया तो छुट्टी नहीं है, और Holi के टाइम पे थोड़ा इनको छुट्टी लेनी भी है कि हो सकता है हम लोग घर जाएं, तो इसलिए उन्होंने अपनी छुट्टी हस्बैंड ने बचा करके रखी हुई है और मैं बिल्कुल भी नहीं जा पा रही हूँ Holi देखने। तो इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा बुरा भी लग रहा था क्योंकि मैं अकेले Holi, क्योंकि भीड़ भाड़ होती है, बच्चों को लेकर के पॉसिबल नहीं है, फिर बच्चे एक बजे तक एग्ज़ाम दे रहे हैं, फिर वो आ जाएं, फिर बहुत ज़्यादा इस बार प्रॉब्लम हो रही है। तो मैं Holi कुल मिलाकर मथुरा की Holi एंजॉय नहीं कर पा रही हूँ मथुरा में रह के, तो इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है। और बस देखते हैं कि कहीं की भी तो एटलीस्ट देख लें, तो बस वही तैयारी करूँगी अभी। और मैं सोच रही थी कि अब Holi को ज़्यादा टाइम नहीं है, Holi खेलने नहीं जा पा रहे तो कम से कम पापड़ ही कुछ बना लें, पता तो चले हाँ कोई त्यौहार <laughs> Holi नाम का आ रहा है। तो मैंने डिसाइड किया था कि आज मैं चिप्स बनाऊंगी, लेकिन aaloo चिप्स लायक थे नहीं, तो मैंने एक दिन पहले भी उनसे सब्ज़ी वाले से कहा था कि लेकर के आना, तो वो आज क्या है, आज के दिन के लिए बोले थे, लेकिन वो अभी आए नहीं, जबकि ग्यारह बजे तक वो आ जाता है। अब मुझे लग रहा पता नहीं मैं aaloo ले पाऊँगी टाइम से कि नहीं ले पाऊँगी, क्योंकि बनाना है वो। ये कौन है?
मैं।
ये ड्रेस कहाँ से आई? आपको ये ड्रेस सुंदर लग रही है क्या ऐसी?
हाँ क्योंकि ऐसे ही इसका टॉप बहुत अच्छा पतला पतला आ रहा है ना।
हाँ।
हाँ।
यशी भी अभी नहा करके आई है, ये वाली ड्रेस इसकी न्यू मैंने ऑर्डर करी थी तो बड़ी खुश है पहनकर। और देखिए मेकअप कर रही है अपना, मेरा देख देख कर ना ये भी सीख गई है मेकअप करना। नहा करके आएगी, सीधा अपना मेकअप करेगी, लिपस्टिक लगाएगी और आयना नहीं करती इतना, लेकिन यशी बहुत करती है। और देखिए आपसे बातें करते करते मैंने अपने किचन के जो सुबह के काम है, जैसे मिल्क बॉईल करना, चाय बनाना, आयना बहुत ज़िद कर रही थी कि मैं भी चाय बनाने में हेल्प करूँगी तो वो भी आ गई थी मेरे साथ। तो उसने भी चाय बनवाई है मेरे साथ और बस चाय जो है वो रेडी है। तो चलिए आप लोग भी पी लीजिए और मैंने तो चाय पी ली है और बस यहाँ पर कुछ कपड़े पड़े हुए हैं तो वो सब हटा देती हूँ। अब चाय पीने के बाद थोड़ा घर की हालत सही कर ली जाए, अपनी तो हालत सही कर ली है चाय पी करके। जब तक चाय ना पियो ना तब तक मुझे तसल्ली नहीं मिलती है। तो बस चाय वाय पीने के बाद थोड़ा साफ़ सफ़ाई के कामों में लग गई हूँ। अभी खाना भी बनाना है लेकिन कोई जल्दी नहीं है। ये टेबल में बच्चे भी चाय पी रहे थे मतलब चाय पी क्या रहे थे, चाय में रस्क या ब्रेड वगैरह लगा खाते हैं तो थोड़ी गिर गई थी, टेबल साफ़ कर दी। और यहाँ पर मैं सब्ज़ी वाले भैया का वेट कर रही हूँ, लेकिन जिसको मैंने बोला था आलू लेकर के आने के लिए बड़े साइज़ के, वो और नहीं आए। और ये दूसरे अंकल मुझे दिख गए, इन्होंने भी आलू ले रखे थे और इनके पास भी काफ़ी अच्छे आलू थे जिससे चिप्स बन जाएगा क्योंकि बहुत बड़े बड़े साइज़ के थे। तो मैं खुद ही नीचे आ गई थी क्योंकि ज़्यादा भी लेने थे। और मुझे लग रहा था कि अगर इनसे खुद से बोल दूँगी पता नहीं बड़े रखें कि छोटे रखें, ख़राब ख़राब ना रख दे, तो मैं खुद नीचे चली गई थी, अपना खुद सेलेक्ट करके आलू लेकर के आई हूँ। तो मैंने आलू सोचा था कि पंद्रह किलो लूँगी, लेकिन मैंने लिया है बारह किलो मैंने ले लिया था और आधा एक बैग तो मैं लेकर के आ गई थी, एक नीचे सीढ़ी में छोड़ के आ गई थी। तो अभी हस्बैंड बाहर गए थे, वो उठा करके लेके आ गए क्योंकि वो वाला हैवी था। तीन तीन किलो करके उन्होंने वेट किया मतलब तौला, और ऐसे दो बैग में मैं ले गई थी, आराम से आ गया, वरना हैवी हो गया था तो पॉलीथीन में फट जाता, इसीलिए ले गई थी। और बस आलू लेकर के अब मैं कर रही हूँ तैयारी खाने की। तो खाने में मैंने आज सोचा कोफ्ते बना लेते हैं, और कोफ्ते ना इधर बहुत दिनों से मैंने नहीं बनाया, मुझे तो याद भी नहीं है कि लास्ट मैंने कब बनाया। और ऐसा नहीं है कि कोफ्ता मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बट ये होता है ना कि चलो छुट्टी वाला दिन है, दाल चावल तो रोज़ बनता रहता है, कुछ अलग से बना ले। और आजकल मुझे ना छोलों से नफ़रत हो रही है, छोले बिल्कुल भी नहीं पसंद है, तो इसलिए मैं छोले बनाना एक तरीके से छोड़ रही हूँ। पनीर मुझे फिर भी ठीक लगती है, लेकिन छोले बिल्कुल नहीं है। पनीर हस्बैंड को नहीं पसंद है, कोफ्ते बच्चे को नहीं पसंद है। अब वही पसंद तो यहाँ हमारे यहाँ पे सिर्फ दाल ही चावल है सबको, लेकिन अब दाल ही चावल हर वक्त नहीं बनेगा ना। तो बस यहाँ देखिए कोफ्ते जो है वो बना के आ गई हूँ मैं, और यहाँ पर आयना का पेपर तैयार कर रही हूँ। तो ये देखिए सारे क्वेश्चन वगैरह उसके लिख दिए हैं, वो अपना टेस्ट पेपर सॉल्व करेगी। जब तक ये टेस्ट पेपर अपना सॉल्व करेगी तब तक मैं खाना भी बना लूँगी, फिर इन सबको खिला दूँगी। और ये इन लोगों को बिज़ी नहीं रखूँगी ना तो ये मुझे परेशान करती है, फिर पता चला कहने लगी मैं खाना भी बनाऊँगी, तो इसीलिए मैं उसको वर्क दे करके फिर आ गई थी किचन में। तो देखिए कोफ्ता भी ऑलमोस्ट रेडी हो गया है और धनिया आज मेरे पास थी नहीं तो कसूरी मेथी रखी थी, मैंने कहा चलो यही डाल देते हैं, कम से कम देखने में तो सुंदर लगने लगेगा। ग्रीन ग्रीन पड़ जाता है ना, बहुत अच्छा लगता है। वैसे भी टेस्ट भी अच्छा ही आ रहा था खाने के बाद, फिर अच्छा लग रहा था कसूरी मेथी डाल के भी। तो कोफ्ते रेडी, चावल रेडी, अब बारी है रोटियों की। तो फटाफट से रोटियां बनाते हैं। और बेसन ख़त्म था तो मैंने अभी हस्बैंड से हस्बैंड से नहीं आयना को भेज दिया था शॉप, तो वो लेकर के आ गई थी। और देखिए मैंने बाल सुबह से जब से धुले ना तब से कंघी नहीं किए, एकदम जैसे चिड़िया का घोंसला होता है ना उस टाइप से मेरे बालों की हालत हो गई है। एक तो ड्राई भी इधर हो गए हैं, शैम्पू पता नहीं कौन सा यूज़ कर रही हूँ उसकी वजह से बहुत ज़्यादा बाल जो हैं वो ड्राई हो गए हैं। तो और कंघी करने में दिक्कत हो रही है आजकल। और बस यहाँ पर चलिए रोटियाँ बना लेते हैं फटाफट से, सबको खाना पीना खिलाते हैं। संडे है, थोड़ा आराम भी करेंगे, रेस्ट करेंगे। अब दोपहर में अपनी वीडियो एडिट करेंगे। अभी तो वीडियो भी नहीं, मतलब जिस टाइम का ये वीडियो है उस टाइम वीडियो भी नहीं अपलोड हुई थी, तो फिर लग रहा था जल्दी जल्दी चलो खाना बनाकर फ्री हो जाए तो वीडियो एडिट हो जाएगी। खाना बनाने में मुझे टाइम नहीं लगता, खाना बनाने के लिए तैयारियों करने में ज़्यादा टाइम लग जाता है। अब खाना तो मैं कभी-कभी ऐसा होता है ना कि लेट उठी, फटाफट से चावल चढ़ा दिया, दाल चढ़ा दिया, जितनी देर में वो कटा उतनी पका उतनी देर में सब्ज़ी कट कर दी, सब्ज़ी पक रही है तो आटा फटाफट लगा करके बना लिया। जब आलस नहीं करते ना हम लोग कोई काम में, तो कोई भी काम में टाइम भी नहीं लगता, बहुत आराम से ईजिली हो जाता है। मेन होता है आलस, आलसी लोगों के लिए एक टफ काम। अब तो कोफ्ता चावल रोटी सब है रेडी। तो यहाँ पर मैंने चार थालियाँ ले ली हैं, कोफ्ता चावल पहले से डाल के रख दे रही हूँ, रोटियाँ गरम गरम सेकती जाऊँगी और इन लोग को खिलाती जाऊँगी। मैंने अपनी भी थाली साथ में लगा ली थी, लेकिन अभी तो मैं नहीं खा रही हूँ। अभी पहले मैं सोच रही थी ना मैं रोटियाँ गरम गरम देती जाऊँगी, लेकिन फिर हस्बैंड बोलने लगे कि साथ में बना लो और सब लोग साथ में ही खा लेंगे, तो फिर मैंने साथ में ही बना ली। तो हस्बैंड बैठ गए हैं नहा धो करके राजा बेटा बन के, और बच्चे भी नहा धो करके बैठ गए हैं। अब मैं भी आ रही हूँ। अब चलिए सब लोग खाना खाएंगे, आप लोग भी आ जाओ। और आज का व्लॉग कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं कल एक न्यू व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।